फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे हैं suzlon energy की और साथ में हम बात करेंगे ऊर्जा ग्लोबल की। suzlon energy में भी हमें फ्राइडे को थोड़ी सी गिरावट देखने को मिली। स्टॉक फिलहाल अभी भी मजबूत बना हुआ है, लेकिन ऊपर के लेवल से प्रॉफिट बुकिंग शुरू हो चुकी है। तो क्या suzlon energy का स्टॉक फिर से वन डिजिट में आ जाएगा? क्या इस समय हमें suzlon energy में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या फिर अपना प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए? तो सारी संभावनाओं को तलाशेंगे इस वीडियो के माध्यम से। साथ में ग्रीन एनर्जी को लेकर एक बड़ी अपडेट निकल कर आई है, क्योंकि हमारा नया बजट आने वाला है, 2022-23 का बजट आने वाला है। इस नए साल के बजट में क्या संभावना बन रही है ग्रीन एनर्जी को लेकर, तो क्या है सरकार का मिशन और उसका क्या बेनिफिट मिलेगा इन ग्रीन एनर्जी के स्टॉक को, तो सारी संभावना तलाशेंगे इस वीडियो के माध्यम से। दूसरी तरफ ऊर्जा ग्लोबल में लगातार लोअर सर्किट लग रही है। अब लोगों को बहुत ज़्यादा चिंता हो रही है, क्या हमारे निवेश हमारा डूब जाएगा, क्या ये स्टॉक फिर से नीचे आ जाएगा? तो फ्रेंड्स, ऊर्जा ग्लोबल में आगे कहाँ तक गिरावट हो सकती है, कहाँ पर गिरावट थम सकती है, सारी संभावना तलाशेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले suzlon energy की बात कर लेते हैं। फ्राइडे को स्टॉक ओपन हुआ 12.30 पर, 11.55 का लो बनाया, 12.60 का हाई बनाया और अंत में 11.70 पर करीब 3.70% की गिरावट देखने को मिली। और इस गिरावट के पीछे वजह बनी कि बाजार में भी गिरावट थी, निफ्टी एनर्जी में भी हमें गिरावट देखने को मिली और इसी वजह से यहाँ पे भी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली। सबसे बड़ी बात यह रही कि यहाँ पे ये जो प्रॉफिट बुकिंग हुई है ये प्योरली रिटेल इन्वेस्टर ने की है, यहाँ पे बड़े फंड हाउस ने कोई बिकवाली नहीं की है। इसकी प्रदर्शन को अगर हम देखें तो 20 अगस्त 2021 को ये मात्र 5.80 का था, तो आप देख लो बहुत ही कम समय में अच्छा रिटर्न दिया है। 12.80 का इसने हाई बना दिया था 17 जनवरी को, अब 11.70 पे, तो ऊपर के लेवल से करीब वन रुपीज नीचे आ चुका है स्टॉक। अगर इसके वॉल्यूम को देखें तो बीएसई में four crore eight lakh one thousand का वॉल्यूम हुआ था, सामने one crore eighty eight lakh eighty nine thousand की डिलीवरी उठाई गई थी। डिलीवरी का percentage forty six point two nine percent थी। अगर इसके वॉल्यूम को एनालिस करें तो पिछले एक महीने पहले इसका 19 करोड़ रुपीज़ का वॉल्यूम था, वन वीक पहले 16 करोड़ रुपीज़ का वॉल्यूम हुआ, गुरुवार को भी 16 करोड़ रुपीज़ का वॉल्यूम हुआ था, लेकिन फ्राइडे को 17 करोड़ रुपीज़ का वॉल्यूम हुआ, तो अच्छा वॉल्यूम हुआ, काफ़ी ज़्यादा वॉल्यूम के साथ में कामकाज हो रहा है। Four point four zero fifty rupees का लो है, thirteen point one zero fifty rupees का हाई है। फिलहाल स्टॉक 11.65 पर है, तो ऊपर के लेवल से तो स्टॉक नीचे है। लेकिन आपको ये भी ध्यान रखना है कि पिछले एक डेढ़ महीने में ही इसमें बहुत बड़ी तेजी बनी थी, स्टॉक करीब छः सात रुपये से सीधा तेरह रुपये तक पहुंच गया था। तो बड़े प्रॉफिट में प्रॉफिट बुकिंग तो आनी लाजमी है, कम समय में जितना शानदार रिटर्न मिल रहा है तो कोई भी प्रॉफिट बुकिंग करेगा। और मैंने भी आपको ये बात हर बार बताई है कि अगर आपका शॉर्ट टर्म और मिड टर्म का नजरिया है तो आपको प्रॉफिट बुक करते रहना चाहिए। आप प्रॉफिट बुक करोगे तभी आपको फायदा है, वरना बढ़ती हुई प्राइस आपके किसी काम के नहीं। जब प्राइस वापस नीचे आ जाती है तो सारा आपका प्रॉफिट खत्म हो जाता है, इसीलिए आपको प्रॉफिट बुक करनी चाहिए। जिसका लॉन्ग टर्म का नजरिया उसको बने रहना, उसको कोई चिंता की बात नहीं। ये एक बड़ी रेस का घोड़ा है, आगे जाके ये बहुत तेजी से आगे बढ़ेगा। तो जैसे कि सरकार ने ठान लिया है कि नेट जीरो पॉलिसी को अपनाना है 2070 तक। 2070 तक टोटल जितना भी इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन होगा वो सारा ग्रीन एनर्जी के माध्यम से होगा। तो ऐसे में सरकार ने अभी से शुरुआत कर दी है। तो आने वाले बजट में यानी 2022-23 का जो बजट है उसमें सरकार अपनी तरफ से क्या मदद कर सकती है, क्योंकि सरकार ने 2030 तक 50% जो भी है नॉन फॉसिल फ्यूल के ऊपर डिपेंड होने की संभावना तलाशनी शुरू कर दी है। यानी एक तरह से 50% ग्रीन एनर्जी का कारोबार 2030 तक ही स्टैब्लिश कर लेना है और इस इंस्टॉलेशन के लिए ज़रूरी है बहुत सारी मदद इस ग्रीन एनर्जी सेक्टर को। तो फिलहाल रिन्यूएबल एनर्जी का जो सेक्टर है ये बहुत सारी मदद चाहता है। लोन बिल्कुल इंटरेस्ट फ्री हो इनके लिए, साथ में इनके लिए बेटर टैक्स स्ट्रक्चर एक स्टैब्लिश किया जाए ताकि कंपनियां फले फूले। साथ में पॉलिसीज है चाहे वो स्टेट्स की हो या फिर डिस्कॉम की हो, वो इनके फेवर में हो, तभी ये कंपनियां आगे बढ़ पाएगी। यानी हर तरह से इनको बेनिफिट देना होगा तभी ये कंपनियां आगे बढ़ पाएगी, क्योंकि सरकार जिस तरह से ग्रीन एनर्जी के बिजनेस को आगे बढ़ाना चाहती है तो इन कंपनियों को बहुत सारी राहत सरकार की तरफ से देनी होगी। तो ये बजट में हमें देखने को मिल सकता है 2022-23 के बजट में। तो लगातार बहुत सारी डिमांड की जा रही है, सरकार अपनी तरफ से हेल्प भी बहुत सारी कर रही है। अगर आप देखें तो पिछले दिनों उन्होंने अपनी तरफ से मदद के हाथ बढ़ाने शुरू कर दिए हैं और आने वाले समय में इसमें और भी मदद की जा सकती है। दूसरी तरफ से सरकार ने एक और निर्णय लिया है, सरकार डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग में बढ़ावा देना चाहती है फॉसिल फ्यूल के लिए और जो इंपोर्ट हो रहा है फॉसिल फ्यूल एक्सपेंसिव उसको रोकना चाहती है, उसमें कमी करना चाहती है। सरकार ने पीएलआई स्कीम भी लॉन्च की है, उसके लिए बैटरी की निर्माण किया जा सके, साथ में इसके लिए विंड के लिए और साथ में सोलर प्रोजेक्ट आगे बढ़ सके, उनके लिए कंपनियां स्टैब्लिश की जा सके और इसके लिए सरकार हर तरह से मदद कर रही है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे देखें तो इससे पहले भी यानी पिछले बजट में करीब 4500 करोड़ रुपये पीएलआई स्कीम के लिए इन्होंने अप्रूव कर दिया था। गवर्नमेंट ने रिसेंटली 1500 करोड़ रुपीज अप्रूव किए हैं ग्रीन एनर्जी के बिजनेस के इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए। साथ में गवर्नमेंट करीब 19,000 करोड़ रुपीज आगे देने वाली है पीएलआई स्कीम के तहत सोलर मॉड्यूल मैन्युफैक्चरिंग के लिए। तो इस तरह से सरकार ने राहत के द्वार तो खोले हुए हैं और ये जो मदद है ये पीएलआई स्कीम जो है ये आगे भी बढ़ाई जा सकती है और इसमें मदद और बढ़ाई जा सकती है। तो आने वाला जो समय है वो इन कंपनियों के नाम होने वाला है। तो आप इस समय इन्वेस्टमेंट करके रखें इन स्टॉक में, ये आने वाले समय में डेफिनेटली मल्टी बैगर बनेंगे। फ्रेंड्स ये जो अपडेट निकल के आ रही है, ये अपडेट के हिसाब से अब आने वाला जो समय है वो इस सेक्टर को बहुत तेज़ी से आगे बढ़ाएगा, क्योंकि सरकार बहुत सारी जो है अनाउंसमेंट इस समय कर सकती है इस बजट के अंदर। सबसे बड़ी बात यह है कम से कम प्राइस में ये एनर्जी अवेलेबल हो सके, ताकि परंपरागत ऊर्जा है उससे सस्ती होनी चाहिए, तभी इसको लोग अपनाएंगे। और इसीलिए ज़रूरी है कि इसमें बहुत सारी सरकार की तरफ से राहत दी जाए, साथ में बैटरी स्टोरेज के लिए भी व्यवस्था की जाए, क्योंकि ये एनर्जी जो है इसको स्टोर करना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे कम्युनिटी सेंटीमेंट फिलहाल स्टॉक के साथ बना हुआ है। 84% बाय की कॉल है, 11% सेल की कॉल है, 5% होल्ड की कॉल है। तो आप देख लो 100 में से 89% लोग अभी भी इसको लेना पसंद कर रहे हैं।
एक बार इसके पिवट लेवल को भी चेक कर लेते हैं। यहाँ से अगर स्टॉक स्लिप होता है तो 11.27 पर फर्स्ट सपोर्ट है, 10.88 का सेकंड सपोर्ट है और 10.22 का थर्ड सपोर्ट है। ये आपको ध्यान रखना है। अभी भी स्टॉक टू डिजिट में ही दिखाई दे रहा है तीसरे सपोर्ट के माध्यम से भी। ऊपर की तरफ मूव करने पे जो टारगेट निकल के आ रहे हैं 12.32 का फर्स्ट टारगेट है, 12.98 का सेकंड टारगेट, 13.37 का थर्ड टारगेट है। तो तेजी से स्टॉक आगे भागेगा तो फिर साढ़े तेरह के आसपास जा सकता है। बाजार में अगर गिरावट का दौर जारी रहा तो ये स्टॉक भी नीचे आ सकता है। चलते हैं ऊर्जा ग्लोबल की तरफ। तो ऊर्जा ग्लोबल फिलहाल गिरते हुए स्टॉक 25.95 पर आ चुका है, 5% का लोअर सर्किट का, और ये लोअर सर्किट लगातार लग रहे हैं। अब ये जो गिरावट हुई है यहाँ पे देखो तो 33.40 की हाई बना के स्टॉक काफ़ी नीचे आया और ये जो तेजी बनी थी यानी 15 रुपीज़ की हाई थी इसकी थर्टीन, तेईस दिसंबर को, तेईस दिसंबर से स्टॉक लगभग दुगना से ऊपर हो गया था और ये कम समय में जो इतनी तेज़ी बनी थी उसके पीछे जैसे ही कुछ रिजल्ट में कमी दिखाई दी स्टॉक ने गिरना शुरू कर दिया, क्योंकि यहाँ पे जो आंकड़े थे वो थोड़े से निराशाजनक थे और इन आंकड़ों ने पूरा खेल बिगाड़ा। सैटरडे को जो रिजल्ट आया उससे पहले मैंने ऑलरेडी आपको आगाह कर दिया था कि आपको अपना प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए एक बार, क्योंकि अगर आंकड़े पॉजिटिव नहीं आए तो फिर गिरावट का दौर जारी हो सकता है और बिल्कुल वैसे ही हुआ। तो जिसने मेरी बात मानी होगी वो फिलहाल अभी प्रॉफिट में हो सकता है, क्योंकि उन्होंने प्रॉफिट अपना बुक कर लिया होगा। और ये बात मैंने आपको लगातार पहले भी बोली थी कि आपको प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए, कभी भी यहाँ पे गिरावट आ सकती है। अब ये गिरावट का दौर थोड़ा सा लंबा चल सकता है, लेकिन मुझे लग रहा है 18 के आसपास इसमें सर्किट खुलने की संभावना बन सकती है। लेकिन हो सकता है अगर 18 पे सर्किट नहीं खुलेगा तो फिर स्टॉक वापस और भी नीचे जा सकता है, क्योंकि लगातार बहुत तेज़ी से आगे बढ़ा है स्टॉक। लेकिन फिलहाल जो संभावना है वो 18 के आसपास सर्किट खुलने की पूरी है। आंकड़े निगेटिव निकल कर आए। दूसरी तरफ बहुत सारे ऐसे रूमर्स फैल रहे हैं कि कंपनी जो अपनी तरफ से जो ईवी व्हीकल के लिए जो अनाउंसमेंट कर रही है उनके प्लांट का कोई पता नहीं चल पा रहा है। बहुत सारी बातें चल रही है और इस वजह से थोड़ा सा लोगों में भ्रम पैदा हो गया और इस वजह से भी यहाँ पे गिरावट आगे जारी है। वैसे ये जो सारी जो प्रॉफिट बुकिंग हो रही है ये रिटेल इन्वेस्टर की तरफ से ही हो रही है, चाहे लॉस भी बुक कर रहे हैं तो रिटेल इन्वेस्टर है। बड़े फंड हाउस फिलहाल यहाँ पे किसी भी तरह का अपना माल नहीं बेच रही है, आपको ध्यान रखना है। तो हो सकता है कि फिर यहाँ पे तेज़ी शुरू हो जाए, तो थोड़ा सा आपको धैर्य के साथ बने रहना चाहिए। वैसे जिसका लॉन्ग टर्म का नजरिया उसको डरने की कोई बात नहीं। जितने भी पावर सेक्टर के स्टॉक है वो बहुत तेज़ी से आगे बढ़ेंगे। आने वाले समय में जो टारगेट हमारा रखा हुआ है 500 का, 5 ईयर का, वो बिल्कुल आएगा, तो चिंता की कोई बात नहीं। आपको पहले काफ़ी बार बोला था, उस समय आपने नहीं माना। मैंने कहा था कि जिसका भी शॉर्ट टर्म मीडियम का नजरिया उनको प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए, क्योंकि कभी भी लगातार अपर सर्किट नहीं लगते। जब भी सर्किट खुलते हैं तो फिर लोअर सर्किट का दौर जारी हो जाता है। ये बात मैंने हर स्टॉक में बोली थी, लोग बात नहीं मानते। चाहे आप टी टी एम एल ले लो, लगातार तेजी में स्टॉक दौड़ रहा था, लोगों को लग रहा था कि ये 1000 तक चला जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होता है। प्रॉफिट बुकिंग आती है, जितना ज़्यादा अपर सर्किट लगेंगे फिर उतने ही ज़्यादा लोअर सर्किट की संभावना बन जाती है। यही ऊर्जा ग्लोबल के साथ हुआ है। तो बहुत जल्द यहाँ पे सर्किट खुलेंगे, थोड़ा आपको वेट करना होगा। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एक बार ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.